इस वीडियो में आपको और ओपी टू से रिलेटेड काफी इंपॉर्टन जानकारी देने वाला हूँ लेकिन उससे पहले यदि आप इस चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें साथ ही साथ बेल का इकन को दवा दिजे फ्रेंड्स तो आईए देखते हैं फ्रेंड्स क्या है नियूज यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमारे एक यूजर के द्वारा यहाँ पर हमें वाटसेप किया गया है और इसमें कुछ बताया गया है यहाँ आपको मैं फुल डिटेल में इसमें बताने वाला हो कि इनके द्व चेक कर लिया है, OROP2 Corrigium PPO जारी हो गया है, और उसके साथ-साथ इनके द्वारा यहाँ पर देख सकते हैं, आप यहाँ पर एक फोटो भी यहाँ पर सेर किया गया है, तो मैं आपको इसके बारे में यहाँ पर आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर का यहाँ आपको मेसेज आ रहा है, देखिए, एक यूजर का यहाँ पर मेसेज है, यहाँ पर पेंशनर आईडी यहाँ पर दिया हूआ है, यहाँ पर इनका जो है, जो पुराना PPO नंबर था यहाँ पर, इसको रिवाइज करके, नया Corrigium PPO नंबर यहाँ पर जारी कर दिय गया है, फ्रेंट्स, और यहाँ पर आपको भी इसी परकार का अगर मेसेज आ रहा है, तो आप भी PCDA के Official Website पर जा करके, PPO अपना चेक कर सकते हैं, उसके अलावे बात की जाए, यहाँ पर देख सकते हैं, नौटी सेलर के द्वारा यहाँ पर एक ट्वीट किया गया है, औ From 100 रुपीज to 500, only सिपाही even less, यानि इनके द्वारा यहाँ पर साप साप कहा जा रहा है, कि जो OROP2 का नया टेबल जो जारी किया गया है, उसमें JCO's rank को बहुत जादा benefit यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है, और उनको यदि benefit देखने को मिल भी रहा है, तो मार्तर केवल 100 रुपए से लेके 500 रुपए तक का benefit ही देखने को मिल रहा है, साथ ही साथ उनके द्वारा यहाँ पर और आगे भी बताया गया है, कि जो the kernels and generals है, not सिपाही are real beneficiary due to the service in the rank, यानि इनके द्वारा यह भी बोला जा रहा है, कि सबसे ज़्यादा benefit जो है, करनल और generals को मिल रहा है, बाकी जितने भी सिपाही rank हो, चाहे JCO rank हो, उनको यहाँ पर benefit देखने को नहीं मिल रहा है, तो friends फिलाल वीडियो में बस इतना ही, यदि कोई और information निकल करके आती है, one rank, one pension से related, तो सबसे पहले आपको हमारे इस YouTube चैनल पे मिल जाएगी, वीडियो देखने के लिए धन नवाद friends, thank you